नमस्कार दोस्तों मैं हूं दिलीप कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं भार करते हैं अपने चनल ट्रेवल भी दिलीप में आज आपको जो मंदीरी नाला जो बन रहा है उसका अपडेट आपका भाई आज आपको देने वाला है और दिखाने वाला है कि कुलंबर के पास यह मंदीरी नाला का काम जो है चल रहा है और मैं आपको अपडेट दे रहा हूं और इसका अपडेट हमने एक बार पहले दिया था लेकिन वह सोट में था लेकिन यह पूरा देखिए आप और यह सामने आपको दिखेगा बेली रोट और थोड़ा अंदर के चलते हैं और आपको दिखाते हैं तो थोड़ा अंदर लेकर के आ चुके हैं और यह जो मंदीरी नाला इसका काम जो है अभी काफी समय से बंद है आप देख सकते हैं अभी 50% अभी काम हुआ है और यह जो है बास खाट तक जाएगा उधर और बाद में इसे गंगा पत्स बरिकेटिंग नहीं है और सामने आपको सब मकान दिख रहा होगा अगर कोई आता है कोई गिर जाता तो उसका जब तो अभी हम उस से जो आप देख सकते हैं बेली रोड हम अभी वहाँ पर खड़ेते हैं और वहाँ से हमने आपको इसका सीन दिखाये था लेकिन अब दूस पास में आप देख सकते हैं बहुत सारे घर हैं अगर बच्चे अगर निकलेंगे तो उनको समझ में नहीं है अगर वो नीचे गिर सकते हैं यह कहीं न कहीं सही नहीं है इस पर बेडिकेटिंग पूरा होना चाहिए था लेकिन बेडिकेटिंग नहीं है तो यह सही नहीं है लेकिन आप इधर देख सकते हैं मंदीरी नाला का जो काम है अभी यहीं तक पहुचा है जी है मैं आपको दिखा रहा हूं और यह जो मंदीरी नाला इसको जो बास घाट तक बनाया जाएगा और उसके बाद फिर बाद में जैसा कि हमने आपको बोला कि गंगा पत्ते भी इसक इसका से काम होता है जिससे खत्रा हमेशा बना रहता है तो ऐसा नहीं होना चाहिए बेडिकेटिंग होना चाहिए हलाकि उनका कहना सही भी है तो चलिए इस मंदीरी नाले का जो यह वर्ग अपडेट आपको कैसा लगा एक छोटा सा हमने आपको अपडेट दिया तो मिलते ह का ख्याल रखें अपने भाई बहनों का ख्याल रखें और अपने ट्रेवल बीद लिफ्टर ऐसे ही छोटे बड़े ब्लोग में आते रहें जैए